हे गाइस, मैं हूं Suraj Kanyal और स्वागत करता हूं आपका Hi Tech Bharat इस यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों बिना किसी देरी के चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
हम बात करेंगे कि आप कैसे Kinemaster एप्लीकेशन के अंदर जो भी टेक्स्ट लिखते हो उस टेक्स्ट को आउटलाइन कैसे कर सकते हैं, उस पर stroke कैसे ऐड कर सकते हैं। Stroke भी कहते हैं आउटलाइन को। तो यहाँ पर अगर आप टेक्स्ट लिखोगे तो टेक्स्ट के ऊपर जो है आउटलाइन आएगा, अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देखोगे तो। तो दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले तो आपको क्रिएट न्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्रिएट न्यू के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर हम सिक्सटीन रेशियो नाइन का रेशियो लेकर नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हम एक ब्लैंक ऐड कर देते हैं और एक टेक्स्ट लिख देंगे। इसको हम वाइट करते हैं, ब्लैक नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर हम लेयर पे क्लिक करेंगे। लेयर पे क्लिक करने के बाद इधर टेक्स्ट का ऑप्शन दिखता है, उसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हम टेक्स्ट लिख देंगे। समझो सूरज लिख दिया मैंने। सूरज लिखने के बाद यहाँ पर वाइट कलर का है, ओके, इसको ब्लैक भी कर सकते हैं, पर इसको हम वाइट रखेंगे, ठीक है। अभी दिख रहा नहीं है, आउटलाइन ऐड करेंगे तो दिखेगा। तो आउटलाइन कैसे ऐड कर सकते हैं? अगर आपको अपने टेक्स्ट पर आउटलाइन ऐड करना है तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पर सूरज मतलब जो टेक्स्ट है आपका उसके ऊपर क्लिक करना है। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आउटलाइन का ऑप्शन दिखता है, उसे एक stroke भी कह सकते हैं हम। तो आउटलाइन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, इसे हम अनेबल करेंगे तो अनेबल करेंगे तो कुछ इस तरह का दिखेगा। जहाँ पर इसका जो कलर है अगर आपको वो चेंज करना है तो यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पर क्लिक करें, यहाँ पर क्लिक करके समझो आपको चाहिए रेड कलर, रेड कलर आ जाएगा। यहाँ पर से आप जो है इसका जो बॉर्डर का जो विथ है वो आप कम कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस तरीके से हो गया। जैसे कि आप देख सकते हैं किस तरह का हमारा जो है टेक्स्ट बन चुका है। ब्लैक कलर चाहिए, ब्लैक कलर भी ले सकते हैं। कैसे? यहाँ पर आउटलाइन पे गए, यहाँ पर से कलर चेंज किया, कलर चेंज करके ब्लैक कर दिया, ब्लैक हो गया, सॉरी ब्लैक कर दिया, ब्लैक हो गया। और दूसरा कलर चाहिए तो दूसरा कलर भी ले सकते हैं। तो इस तरीके से आप टेक्स्ट पर आउटलाइन डाल सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर ज़रूर लाइक करिएगा, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।